Schengen visa for freelancers. इस वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप फ्रीलांस वर्क करते हो और Schengen Visa अप्लाई कर रहे हो तो आपको Visa कैसे मिले। देखो, फ्रीलांसर्स के लिए Visa पाना आसान नहीं है, क्योंकि मुश्किल भी नहीं है वैसे, क्योंकि उन्हें ज़्यादा चीज़ें प्रूव करनी पड़ती हैं। अगर आप जॉब कर रहे हो तो सीधा सा हिसाब है, हर महीने आपके अकाउंट में सैलरी आती है, लेकिन Freelancer वालों को बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है। मैं खुद फ्रीलांस वर्क करता हूँ और अभी मैंने इटली का Visa अप्लाई किया है और मुझे Visa मिल गया है अड़तालीस डेज़ का, जो कि कोई आसान काम नहीं है। तो आपको फ्रीलांस वर्क करते हुए Schengen Visa कैसे मिले, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। मेरा नाम जितेंद्र शर्मा है। अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन करानी है अपने Schengen Visa की तो मुझसे करवा सकते हो। देखो, सबसे पहले आप अपने काम को रजिस्टर करा लो कहीं पे। जैसे मैंने अपना जो काम है वो उद्यम आधार रजिस्ट्रेशन करा रखा है, उसका बड़ी आसानी से हो जाता है। आप खुद भी कर सकते हो या किसी से करवा सकते हो। किसी भी तरह से अगर आप रजिस्टर करा लोगे तो वो पेपर पे थोड़ा अच्छा इंप्रेशन पड़ता है कि मैंने ये रजिस्टर करा रखा है काम। दूसरा, आप जो भी पेमेंट अपने काम की लेते हो आप अपने अकाउंट में लेना और उसके पिछले कुछ महीनों की जो स्टेटमेंट है, तीन महीने की या छः महीने की, जितनी भी मांगी गई है एम्बेसी द्वारा, आप अपनी फाइल में सबमिट करके दिखाना कि देखो ये मेरी ये मेरी पेमेंट है जो कि इस काम से मुझ पे आ रही हैं। तीसरा, अगर आपके नाम कोई प्रॉपर्टी हो तो ये आपके फेवर में काम करेगी। लेकिन मैं समझता हूँ मोस्ट प्रोबेबली आप एक यंग लड़के या लड़की हो जो ये काम करके किसी तरह अपना गुजारा चला रहे हो या ठीक ठाक सी लाइफ जी रहे हो, तो प्रॉपर्टी तो बड़ी महंगी आती है। तो देखो, आपके अगर अंडरस्टैंडिंग पेरेंट हैं, अगर वो कोई ज़मीन या घर कुछ भी खरीद रहे हैं, आप उनसे कहो कि जी मेरे नाम ले लो। इससे मेरे को ये दिखाने में आसानी रहेगी कि देखो मेरे नाम ज़मीन जायदाद है कुछ, तो अगर मैं Europe गया और लौटा नहीं तो मुझे इससे हाथ धोना पड़ेगा। तो Visa ऑफिसर को लगेगा कि हाँ इसकी इकोनॉमिक टाइज अच्छी हैं। पेरेंट्स इस बात के लिए आसानी से तैयार होते नहीं, खासकर बागबान जैसी फिल्में देख के, लेकिन आपको उन्हें परसुएड करना चाहिए, कन्विंस करना चाहिए कि देखो कोई टेंशन की बात नहीं, आपके बाद वैसे भी मेरे ही नाम आनी है सारी प्रॉपर्टी, तो आप जीते जी ही मेरे नाम कर दो ना, इससे कम से कम मुझे यहाँ पे तो फ़ायदा मिल जाएगा। आप फ्रीलांस वर्क कर रहे हो, इससे मैं ये तात्पर्य निकाल सकता हूँ कि कम से कम नब्बे परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि आपके फादर ज़रूर कुछ अच्छा कर रहे होंगे या उन्होंने पास्ट में किया है, तभी तो आपको ये सुविधा रही कि आप अपनी Passion Follow कर पाओ। इंडिया में तो यही देख रहा हूँ मैं। तो अगर आपके फादर या मदर इनमें से कोई भी अच्छी जॉब कर रहा है या उनका अच्छा बिजनेस है या उनके अकाउंट में अच्छी खासी मात्रा में पैसे हैं या उनके नाम घर ज़मीन है, तो आपको उन्हें ज़रूर स्पॉन्सर की तरह दिखाना चाहिए। आप भले ही अपनी ट्रिप का पूरा खर्चा खुद उठाओ, लेकिन पेपर पे ये दिखाने में क्या दिक्कत है पेरेंट्स से साइन करवा के कि वो आपकी ट्रिप को स्पॉन्सर कर रहे हैं और उनके बैंक स्टेटमेंट, उनका I T R, उनके प्रॉपर्टी पेपर, ये सारा लगाने में क्या दिक्कत है। उससे Visa ऑफिसर को लगेगा ना सिर्फ ये कि आप खुद अपना खर्चा उठा सकते हो, बल्कि आपके पेरेंट्स भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं ट्रिप के लिए। साथ में ये भी मैसेज जाता है कि आपकी एक फैमिली है यहाँ पे, फादर मदर जिंदा हैं, सक्षम हैं और अच्छे रिलेशन है तभी आपको सपोर्ट कर रहे हैं। और इनडायरेक्टली ये भी मैसेज जा रहा है कि पेरेंट्स की जो प्रॉपर्टी है आपके नाम आएगी, तो you have significant amount of assets to lose in case you do not come back to India. अगर आपके पास अकाउंट बैलेंस कम है तो आप लंबी प्लानिंग लेके चलो। आप अपने अकाउंट में अपने फादर से या मदर से अभी कई लाख रुपए डलवा लो, कम से कम पाँच लाख रुपए के करीब, और फिर आप करीब ढाई महीने तीन महीने उन्हें मेंटेन करो, फिर आप Visa अप्लाई करो। Visa की अपॉइंटमेंट की डेट वैसे भी आगे मिलेगी। जब आप अपॉइंटमेंट से दो दिन पहले बैंक स्टेटमेंट निकाल के लाओगे तो जो आपने आज की डेट में अकाउंट में पैसे डलवाए हैं वो पिछले नाइन्टी डेज़ की स्टेटमेंट में दिखेंगे नहीं, तो वो वाली ट्रांजैक्शन जो बड़ी अमाउंट का डिपोजिशन हुआ था आपके अकाउंट में वो छिप जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी अकाउंट की स्टेटमेंट को मजबूत कर सकते हैं। और पिछले कुछ महीनों की जो ट्रांजैक्शन लगातार हो रही हैं वो तो दिखती ही रहेंगी बैंक स्टेटमेंट में, जो आप पे फ्रीलांस वर्क से पैसे आते रहेंगे। फिर आप ये बताइए कि आप पहले जो जॉब कर रहे थे उस जॉब को छोड़कर आप ये वाला काम क्यों कर रहे हैं। आप बता सकते हैं कि मुझे इस काम से बहुत प्यार है। पहले ज़रूर हिसाब देना अपनी पिछली जॉब का कि मैं ये ये किया करता था और अब मैं ये कर रहा हूँ तो मुझे बड़ी खुशी मिलती है और इस तरीके से मेरा काम चल रहा है। तो पिछले एक्सपीरियंस को ज़रूर मेंशन करें और ये काम करने की जो वजह है उसे अच्छे से समझाएं। फिर इसके अलावा जो आप ट्रैवल प्लान प्रेजेंट कर रहे हो वो बहुत ही साउंड और लॉजिकल होना चाहिए। जिगजैग ऐसे मत घूमना पूरे Europe में, बिल्कुल सीक्वेंस में प्रॉपर तरीके से एक साउंड और लॉजिकल प्लानिंग और रियलिस्टिक प्लानिंग आपकी लगनी चाहिए। अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री है तो कवर लेटर में आप उसे भी ज़रूर मेंशन करें, और अगर Schengen ट्रैवल हिस्ट्री हो तब तो उसे सबसे ऊपर दिखाएं कि मैं पास में इंडियन कंट्रीज़ में घूमने गया हूँ। फिर दो बड़े इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं जो आपको Visa दिलाने में सहायता प्रदान करेंगे। अगर आप मैरिड हो तो आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लो और यहाँ पे उसकी कॉपी लगाना, और अगर आपके बच्चा है तो आप उसका बर्थ सर्टिफिकेट जो है उसकी कॉपी भी ज़रूर लगाना। इससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि उससे ये मैसेज जाएगा कि आप जैसे जा रहे हो Europe और पीछे आपकी वाइफ या बच्चा है तो उसे कोई ऐसे ही तो Europe में कोई नौकरी ढूंढने के लिए बीवी बच्चों को छोड़ के नहीं जाएगा। ऐसा नहीं कि नहीं जाएगा, चाहते हैं, जा रहे हैं लोग, लेकिन कम चांसेस हैं कि वो ऐसा करेगा। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आपको ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा ये प्रूव करने के लिए कि आप एक जेन्युइन विजिटर हो, आप पे भरोसा किया जा सकता है कि आप घूम फिर कर इंडिया वापस आओगे। तो उसके लिए आप खास तौर पर टाइज का एक अलग पैराग्राफ बनाना कि देखो जी ये मेरी टाइज हैं, इन इन कारणों से ये सफिशिएंटली स्ट्रॉन्ग और बड़े रीज़न हैं मेरे वापस आने के लिए। वो आपको ज़्यादा पता है मुझसे कि आपकी पर्सनल लाइफ में कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से आप इंडिया तो छोड़ के नहीं जाओगे। हाँ, कुछ दिन घूमने जाने की बात और है, तो आप उनको एक्सप्लिसिटली अच्छे से लिखना और सारे डॉक्यूमेंट्स की जो लिस्ट आप लगा रहे हो उनको कवर लेटर में मेंशन करना। तो ऐसा करोगे तो मुझे Visa मिला है ये सब करके फ्रीलांस वर्क करते हुए, इस तरीके इस अप्रोच को अपना के आपको भी Visa मिलेगा। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको डॉक्यूमेंटेशन करानी है अपने Schengen Visa की मुझसे तो मुझे बता देना, मैं कर दूंगा। बहुत लोगों का Visa का काम किया है। मेरा नाम जितेंद्र शर्मा है। मेरा फ़ोन नंबर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन की गई कमेंट में दे रखा है। Thanks a lot for watching this video till end.